आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं प्रशांत सेंगर। पहले मुख्य समाचार। सेना ने जम्मू कश्मीर में पाकिस्तान सीमा कार्यवाही दल बैट का हमला नाकाम किया, सात आतंकियों को किया ढेर। प्रधानमंत्री आज भाजपा सांसदों की कार्यशाला के समापन सत्र को संबोधित करेंगे। छिंदवाड़ा, जबलपुर और मंडला सहित प्रदेश के 23 जिलों में आज भारी बारिश की चेतावनी। भारत ने तीन मैचों की श्रृंखला के पहले टी ट्वेंटी मुकाबले में वेस्टइंडीज को चार विकेट से हराया। आज खेला जाएगा दूसरा मैच। और अच्छी खबर में आज सुनिए खंडवा में बाढ़ से घिरी 190 छात्राओं के रेस्क्यू पर खास रिपोर्ट। और अब समाचार विस्तार से। सेना ने जम्मू कश्मीर के केरन सेक्टर में नियंत्रण रेखा के साथ अग्रिम चौकी पर पाकिस्तान सीमा कार्यवाही दल बैट का हमला नाकाम कर दिया है। रक्षा प्रवक्ता कर्नल राजेश कालिया ने कल रात श्रीनगर में बताया कि इस घटना में पाँच से सात पाकिस्तानी सैनिक मारे गए हैं। बेट में आमतौर पर पाकिस्तानी सेना के विशेष सैनिक और आतंकवादी शामिल हुआ करते हैं। रक्षा प्रवक्ता ने यह भी बताया कि पाकिस्तान ने कश्मीर घाटी में पिछले दो दिन में शांति भंग करने और अमरनाथ यात्रा को निशाना बनाने की कई कोशिशें की थीं। प्रवक्ता ने बताया कि सुरक्षा बल नियंत्रण रेखा पर साथ ही अंदरूनी इलाकों में भी सभी नापाक करतूतों का मुंहतोड़ जवाब देते रहेंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज नई दिल्ली में भारतीय जनता पार्टी सांसदों की दो दिन की कार्यशाला के समापन सत्र को संबोधित करेंगे। श्री मोदी ने कल इस अभ्यास वर्ग कार्यशाला का उद्घाटन किया था। प्रधानमंत्री ने पार्टी सांसदों से सांसद या मंत्री बनने के बाद भी जमीनी कार्यकर्ता के रूप में सक्रिय रहने को कहा है। उन्होंने कहा कि भारतीय जनता पार्टी मूल रूप से एक संगठित पार्टी है, जोड़ तोड़कर बनाई गई पार्टी नहीं है। संसदीय कार्य मंत्री प्रहलाद जोशी ने प्रधानमंत्री के हवाले से कहा कि भाजपा अपने आदर्शों और विचारधारा के कारण इस ऊंचाई तक पहुँची है, न कि पारिवारिक विरासत के बल पर। श्री मोदी ने सांसदों से हमेशा विद्यार्थी बने रहने को कहा ताकि सीखने की प्रक्रिया जारी रहे। इस प्रशिक्षण सत्र का उद्देश्य भाजपा सांसदों के समक्ष अनुशासन का महत्व रेखांकित करते हुए उन्हें संसद के अंदर और बाहर समुचित आचरण के प्रति सतर्क करना रखा गया है। उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू 8 अगस्त को इंदौर आएँगे। श्री नायडू यहाँ श्री वैष्णव विद्यापीठ विश्वविद्यालय में आयोजित कार्यक्रम में भाग लेंगे। उपराष्ट्रपति के दौरे के संबंध में कल मुख्य सचिव एस आर मोहंती ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग द्वारा तैयारियों की समीक्षा की। इस दौरान इंदौर में उपस्थित संभागायुक्त आकाश त्रिपाठी ने उन्हें तैयारियों से अवगत कराया। कलेक्टर लोकेश कुमार जाटव ने बताया कि कार्यक्रम स्थल का जिला प्रशासन के अधिकारियों ने निरीक्षण कर लिया है। इस अवसर पर एसएसपी रुचिवर्धन मिश्रा ने एयरपोर्ट से लेकर कार्यक्रम स्थल तक आवागमन और सुरक्षा संबंधी जानकारी दी। श्री नायडू सुबह दस बजकर तीस मिनट पर इंदौर एयरपोर्ट पहुँचेंगे और कार्यक्रम में भाग लेकर वापस शाम चार बजे दिल्ली के लिए प्रस्थान करेंगे।
भोपाल नगर निगम द्वारा जल शक्ति अभियान के तहत वर्षा जल संग्रहण को बढ़ावा देने के लिए कल एक विशेष कार्यशाला का आयोजन किया गया। कार्यशाला को संबोधित करते हुए जनसंपर्क मंत्री पीसी शर्मा ने कहा कि जल संकट से निपटने के लिए वर्षा जल संग्रहण सबसे अच्छे उपायों में से एक है। कार्यशाला को महापौर आलोक शर्मा और नगरीय प्रशासन एवं विकास आयुक्त पी नरहरि ने भी संबोधित किया। उन्होंने व्यर्थ बहने वाले पानी के सदुपयोग के बारे में बताया। गौरतलब है कि पिछले महीने एक जुलाई को केंद्रीय जल शक्ति मंत्री गजेंद्र शेखावत ने जनशक्ति अभियान की शुरुआत की थी। इसके तहत देश के उन दो सौ चौवन जिलों को चिन्हित किया गया है जहाँ पानी की कमी है। इन जिलों में rain water harvesting, water conservation और वाटर मैनेजमेंट को बढ़ावा दिया जाएगा। प्रादेशिक समाचार एकांश जल्दी ही प्रदेश के स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों की अविस्मरणीय और वीर गाथाओं पर एक खास श्रृंखला शुरू कर रहा है। इसके माध्यम से हम आज़ादी की लड़ाई में इन जननायकों के योगदान को याद करेंगे, साथ ही बहादुरी के कई जाने माने जाने अनजाने किस्सों से भी रूबरू होंगे। तो सुनते रहिए आकाशवाणी समाचार।
प्रादेशिक समाचार आकाशवाणी भोपाल से प्रसारित किए जा रहे हैं। ताज़ा समाचार जानने के लिए आप हमारी website news on A I R dot N I C dot I N देख सकते हैं। इसके अलावा प्रादेशिक समाचार बुलेटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर A I R news Bhopal page पर सुने जा सकते हैं। अब आप प्रसार भारती के आधिकारिक app news on A I R पर भी समाचार लाइव सुन सकते हैं।
ब्रेक के बाद एक बार फिर आप सभी का प्रादेशिक समाचारों में स्वागत है। राजधानी भोपाल सहित प्रदेश के अधिकांश इलाकों में बरसात का दौर जारी है। इसी क्रम में कल सुबह से शाम तक दमोह में तिरपन, होशंगाबाद में सैंतीस, गुना में छत्तीस, मलाजखंड में उनतीस, मंडला में बीस, खजुराहो में ग्यारह दशमलव छह, जबलपुर में ग्यारह दशमलव चार, इंदौर में नौ दशमलव दो, पचमढ़ी में नौ और भोपाल में दो दशमलव नौ मिलीमीटर बारिश हुई है। मौसम विज्ञानियों के मुताबिक आने वाली छह अगस्त से पूरे प्रदेश में वर्षा की गतिविधियों में और तेजी आएगी। मौसम विभाग ने आज छिंदवाड़ा, जबलपुर, मंडला, बालाघाट, नरसिंहपुर और सिवनी सहित प्रदेश के तेईस जिलों में कहीं कहीं भारी बारिश की चेतावनी दी है। हरफनमौला पार्श्व गायक और अभिनेता किशोर कुमार का आज जन्मदिन है। इस अवसर पर उनकी जन्मस्थली खंडवा में हज़ारों संगीत प्रेमी किशोर दा को श्रद्धा सुमन अर्पित कर गीतों भरी स्वरांजलि देंगे। जिले में किशोर सांस्कृतिक प्रेरणा मंच और नगर निगम के तत्वाधान में शाम सात बजे आईसेक्ट किशोर नाइट का आयोजन किया गया है। इसमें संस्कृति मंत्री विजय लक्ष्मी साधौ, कृषि मंत्री सचिन यादव और सांसद नंदकुमार सिंह चौहान सहित अन्य जनप्रतिनिधि उपस्थित रहेंगे।
इसी अवसर पर संस्कृति संचालनालय द्वारा भोपाल के रविन्द्र भवन में भी एक कार्यक्रम आयोजित किया गया है, जिसमें पार्श्व गायक रविन्द्र शिंदे और उनके साथी कलाकार अपनी प्रस्तुति देंगे। उधर इंदौर में भी किशोर कुमार का जन्मदिन गीत संगीत के साथ धूमधाम के साथ मनाया जाएगा। भारत और वेस्टइंडीज के बीच तीन अंतर्राष्ट्रीय ट्वेंटी ट्वेंटी मैचों की श्रृंखला का पहला मैच भारत ने चार विकेट से जीत लिया है। अमरीका के लाउडरहिल में खेले गए इस मैच में भारत को जीत के लिए छियानवे रन बनाने थे, जो भारत ने सोलह गेंद शेष रहते बना लिए। रोहित शर्मा ने 24 जबकि कप्तान विराट कोहली और मनीष पांडे ने 19-19 रन बनाए। इससे पहले वेस्टइंडीज ने निर्धारित 20 ओवर में नौ विकेट के नुकसान पर कुल पंचानवे रन बनाए थे। वेस्टइंडीज के लिए कीरन पोलार्ड ने सबसे ज़्यादा उनचास रनों का योगदान दिया। भारत की तरफ़ से नवदीप सैनी ने सत्रह रन देकर तीन विकेट हासिल किए। श्रृंखला का दूसरा मैच आज इसी ग्राउंड पर खेला जाएगा। और अब प्रादेशिक समाचारों में वक्त है हमारी साप्ताहिक श्रृंखला अच्छी खबर का। अच्छी खबर में आप रूबरू होते हैं प्रदेश के किसी भी इलाके की उस खबर से जो सकारात्मक है, अनुकरणीय है और समाज को दिशा देने में मददगार हो सकती है। अच्छी खबर के चौथे अंक में आज बात खंडवा की, जहाँ बहादुर जवानों और ग्रामीणों ने पिछले दिनों ज़िले के आशापुर स्थित कन्या छात्रावास की 190 लड़कियों को बाढ़ के पानी के बिल्कुल बीच से सुरक्षित निकाला था। पेश है एक रिपोर्ट।
अच्छी खबर में आज हम बात कर रहे हैं उन होमगार्ड के बहादुर जवानों और ग्रामीणों की, जिन्होंने खंडवा जिले के आशापुर के कन्या छात्रावास की 190 लड़कियों को चारों तरफ फैले बाढ़ के पानी के बीच सुरक्षित निकाला। बताया जाता है कि छात्रावास के अंदर बाढ़ का पानी आ गया था और इन लड़कियों को छत पर चढ़कर मदद की गुहार लगानी पड़ी।
मेरा नाम रोहिणी मोरे है। मैं कल में मेरा पानी गिर रहा था न दो सीढ़ियों तक पानी चले गए तो हम बाहर आने लगे उतने में तो बहुत ज़्यादा पानी आने लग गया। उसके बाद में तो हम हमारे कर्मचारी भी हमारे साथ तो हमको छत के ऊपर ले गए और तो और तो अलग से तो बहुत ज़्यादा पानी गिर रहा था और ऊपर लड़कियाँ बहुत डर भी रही थी और ठंड भी बहुत लग रही थी हमको। तीन चार घंटे ऊपर रहे।
खबर मिलते ही होमगार्ड के जवानों ने स्थानीय लोगों की मदद से बाढ़ में करीब चार घंटे तक मशक्कत करने के बाद इन लड़कियों को सुरक्षित निकाल लिया।
पौने दो सौ लड़कियां थी वो छात्रावास को पूर्ण रूप से पता लगा कि लड़कियों की जान खतरे में है। उस समय फिर हम लोग ग्रामीणों के सहयोग से और हमारे साथ सैनिक वगैरह राम अशोक डोडे वगैरह थे, मैडम थी हमारी प्रभारी।
इस बचाव अभियान की जानकारी देते हुए एक ग्रामीण ने आकाशवाणी को बताया कि
मेरा नाम दीपेंद्र बिश्नोई है। आशापुर का निवासी हूँ। गांव के होमगार्ड के जवान और कुछ गांव के लोग उसमें मौजूद थे उन बच्चियों को बचाने में और डरी हुई थी और भीग गई थी। उनको बचाने में हमारे गांव के सभी और होमगार्ड के जवानों का योगदान रहा।
कलेक्टर श्रीमती तन्वी सुंदरियाल के निर्देश पर लड़कियों को सुरक्षित निकालने के बाद उनका स्वास्थ्य परीक्षण किया गया और उनके लिए भोजन सहित अन्य व्यवस्थाएं की गईं।
ऐसी सिचुएशंस में पैनिक नहीं होना चाहिए। तो वहाँ की बालिकाओं ने हिम्मत बनाई रखी और वहाँ के लोकल लोगों से सपोर्ट के साथ उनको रेस्क्यू किया गया और साथ में उनके लिए व्यवस्था रात में सुनिश्चित कराई गई।
वहीं दोबारा इस अप्रिय स्थिति से बचने के लिए राजस्व और अनुसूचित जाति जनजाति कल्याण विभाग के अधिकारियों ने लड़कियों को सुरक्षित छात्रावास में शिफ्ट कर दिया है। अब लड़कियाँ बिना किसी डर के पढ़ पाएँगी, क्योंकि उन्हें पता है कि उनके साथ पूरा प्रशासन है। आकाशवाणी समाचार के लिए खंडवा से हीरालाल लोंगरे के साथ भोपाल से मैं दीपा सिंह।
और अब बुलेटिन के अंत में कुछ समाचार संक्षेप में। अमेरिका के टेक्सास शहर स्थित शॉपिंग मॉल में आज गोलीबारी की एक बड़ी घटना में 20 लोगों के मारे जाने की खबर है। घटना में 24 लोग घायल भी बताए गए हैं। कटनी में राष्ट्रीय कृमि मुक्ति दिवस पर पाँच लाख चौबीस हज़ार बच्चों को दवा पिलाने का लक्ष्य रखा गया है। ग्वालियर ज़िले में चलाए जा रहे सघन वृक्षारोपण अभियान के तहत कल ज़िले के प्रभारी सचिव राजेश राजौरा ने सिरोल पहाड़ी पर पौधरोपण किया और पर्यावरण संरक्षण के प्रति लोगों को जागरूक करने के लिए रीवा में न्यायाधीशों और अधिवक्ताओं द्वारा पौधरोपण कर प्रकृति को हरा भरा रखने का संदेश दिया गया। और अंत में इस बुलेटिन के मुख्य समाचार एक बार फिर। सेना ने जम्मू कश्मीर में पाकिस्तान सीमा कार्यवाही दल बैट का हमला नाकाम किया, सात आतंकियों को किया ढेर। प्रधानमंत्री आज भाजपा सांसदों की कार्यशाला के समापन सत्र को संबोधित करेंगे। छिंदवाड़ा, जबलपुर और मंडला सहित प्रदेश के 23 जिलों में आज भारी बारिश की चेतावनी। भारत ने तीन मैचों की श्रृंखला के पहले टी ट्वेंटी मुकाबले में वेस्टइंडीज को चार विकेट से हराया। आज खेला जाएगा दूसरा मैच। और अच्छी खबर में आज आपने सुना खंडवा में बाढ़ से घिरी 190 छात्राओं के रेस्क्यू पर विशेष रिपोर्ट को। इसके साथ ही प्रादेशिक समाचार का बुलेटिन समाप्त हुआ।